नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे MP Board Result के बारे में कि क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आज जारी किया जाएगा या फिर नहीं, क्योंकि जो बोर्ड ने आपको डेट दी थी वो 25 दी थी कि 25 जुलाई तक आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो आपके मन में भी अभी सवाल होगा कि आज हमारा रिजल्ट आएगा या फिर नहीं आएगा। तो आपके इस सवाल का जवाब हम देंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखना और जो बोर्ड के द्वारा नोटिस जारी किया गया था उसमें क्या लिखा था हम वो भी आपको बताएंगे। और एक हमारे पास जो कॉल रिकॉर्डिंग है कि जो मैंने बात की थी बोर्ड के अधिकारी से, तो उन्होंने क्या कहा, तो वो भी आपको सुनाऊंगा और आप अपना रिजल्ट चेक कैसे कर सकते हैं वो भी आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आपके मन में अभी सवाल आ रहा होगा कि सर आज रिजल्ट घोषित किया जाएगा या फिर नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि अभी तक बोर्ड की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है जिसमें लिखा हो कि आपका रिजल्ट 25 जुलाई को घोषित किया जाएगा। तो ऐसे में ये कह देना गलत होगा कि आपका रिजल्ट आज घोषित होगा, क्योंकि जो बोर्ड की तरफ से पहले नोटिस आया था उसमें लिखा था कि आपका रिजल्ट जुलाई के थर्ड वीक में घोषित होना है। फिर उसके बाद बोर्ड ने डेट आगे बढ़ाते हुए कहा कि आपका रिजल्ट 21 से 25 के बीच में घोषित किया जाएगा। लेकिन फिर से अभी डेट आगे बढ़ गई है और अभी तक बोर्ड की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है जिसमें लिखा हो कि आपका रिजल्ट इस दिन और इतने बजे घोषित होना है। अगर जैसे ही कोई नोटिस आता है तो हम आपको अपडेट तुरंत करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाए रखें। तो अब आपको कॉल रिकॉर्डिंग भी सुना देते हैं कि बोर्ड के अधिकारी ने क्या कहा। तो आप ये पूरी कॉल रिकॉर्डिंग सुने वीडियो के लास्ट तक, आप बिल्कुल भी स्किप ना करें अगर आप पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो।
मैम वो क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट कब तक आएगा?
क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आपका इस मंथ एंड तक आएगा। आपका क्या नाम है?
शुभम पटेल,
कहाँ से बोल रहे हो शुभम?
दमोह जिले।
तो आप देख सकते हैं मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन की तरफ आ चुका हूं और सबसे पहले आपको गूगल में जाना है या फिर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है M P B S E dot N I C dot in. देखिए M P B S E dot N I C dot in आपको सर्च कर लेना है। Then इसके बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक इंटरफेस ओपन होगा और आपको राइट साइड में जूम करना है और यहाँ पे आपको रिजल्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और अभी देख सकते हैं क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है। जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा तो इस प्रकार से लिखा आएगा और आपको इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना रोल नंबर एंटर करना होगा और नीचे एप्लीकेशन नंबर। Then enter करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा और आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमें सपोर्ट करते रहें।